क्या खतम हो चुका है जोफरा आर्चर का इंटरनाशनल करियर सुन लीजे कैबिन पीटरसन की भविश्यवानी इस वर्षिये गन गेन बास जोफरा आर्चर बीते लंबे समय से अपनी इंजरी के कारण काफी परिशान रही है हाल ही में आर्चर ने आई पील में चोटिल होने के कारण सिरफ कुछ ही मैच खेले हैं वह अब अपनी इंजरी के चलते इंग्लैंड और आर्टलेंड के बीच होने वाले इकलोते टेस्ट मैच और आस्ट्रेलिया के खिलाफ होने वाली अब इंग्लैंड क्रिकेट टीम के पूर्फ क्रिकवेटर कैविन पीटरसन ने जोफरा आर्चर पर बड़ी भविश्यवानी की है दरसल पीटरसन का मानना है कि जोफरा की इंजरी उनका इंटरनेशनल करियर खतम कर सकती है उन्होंने अपने ब्लॉग में लिखा कि मैं जोफरा के लिए काफी निराश हूँ मुझे लगता है कि उनकी यह चोट शायद इंग्लिश क्रिकेट के साथ उनकी यात्रा समाप्त कर देगी कैविन पीटरसन ने सिरफ जोफरा आर्चर के करियर पर भविश्यवानी ही नहीं की बल्कि इस गन गेन बास को उन्होंने करियर के लिए एक सुझाव भी दिया है उन्होंने का मुझे पता है कि एक फ्रेंचाइज के साथ कॉन्ट्रेक्ट की खबरे हैं जोफरा के लिए इसे स्रिक्वार करना ही अच्छा फैसला होगा 6 महीने रिकवरी करें और कुछ टोर्नमेंट खेलने के लिए चुने साल में कुछ महीने तेस तरा गेन बाजी करें ऐसा करने से उन्हें अच्छे पैसे मिलेंगे और इस खेल में अपना करियर बरकरार रख पाएंगे तो अब तो जोफरा आर्चर बाहर हो चुके है सारी सीरीज से जो उनको खेल नी थी बट हम विश करेंगे कि वो जल्दी से रिकवर हो अपनी इंजरी से और फिर से हमें मैचिस खेलते वे नजर आए तो गाइस अगर विडियो चलीगी हो तो प्लीज लाइक कीजेगा कमेंट करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजेगा